पहले अपनी त्रिशनात्यागो एक संतने वर्सों से सत्संग के लिए आ रहे एक व्यक्ति की धर्म और साधना के प्रति रूची देखी तो सोचा कि अब इसे सांसारिक प्रपंचों से बचा कर साधना भक्ति में ही लगाना होगा। उन्होंने उसे संञास की दिक्षा दे दी फिर अपनी कुटिया उसे सौप कर बोले। वर्स तुम यहां रहकर साधना करो। ज्यान रखना की केवल आत्म कल्यान तक सिमित न रहो। संञासी का दर्म यही है कि वह समाज के कल्यान का चिंतन अवश्य करता रहे। यह कहकर संत धर्म परचार के लिए निकल पड़े। कुछ वर्स बाद वह उस प्षेत्र में पुन आये तो सोचा की सिश्य सन्यासी से मिलना चाहिए। जब वे वहां पहुँचे तो कुटिया की जगह बव्य आश्रम देखकर वह चकित हो उटे। अंदर पहुचे तो देखा की सिश्य पूजा आर्थी के बाद अंगों पर बस्म लगा रहा है। अभी वह बस्म लगा ही रहा था की गुरुदेव की आवाज सुनाईती। शिश्य गुरु को देखते ही उनके चर्णों में गिर पड़ा। संत ने पूछा साधना ठीक चल रही है। शिश्य ने कहा गुरुदेव साधना में विद्न पड़ गया है। जिस वित्ति ने आश्रम के लिए भूमिदान दी थी। वह इसकी किमत करोडों में हो जाने की कारण अब वापस मांग रहा है। संत ने कहा वापस मैंने कुटिया में रहकर साधना की। तुमने भव्य भवन बनाने की लिए दर दर जाकर चंदा मांगा। क्या कभी तुमने अपने अंदर जाकर देखा कि भव्य भवन बनाकर महाधिपती बनने की त्रिश्ना तुमने क्यों पेदा हो रही है। गुरु के वचनों ने शिश का विवेक जागरत कर दिया। उसने आश्रम के कमरे में रखा कमंडल उठाया और गुरु देव के साथ धर्म परचार के लिए निकल पड़ा।